Hello everyone, welcome to my YouTube channel SHUBH SHUBH BOLO। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। Thank you so much ढेर सारा प्यार देने के लिए। और मुझे बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग कमेंट्स में मुझे बोलते हैं कि मेरा रीडिंग जो है वो मैक्सिमम नंबर ऑफ पीपल सभी के साथ रेजोनेट कर रहा है। मुझे और भी अच्छा लगेगा अगर इसी तरह से आप सब मेरे साथ हमेशा बने रहें, मुझे इतना ही प्यार दे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे और आगे लेके जाए। तो आप सभी को मैंने कल पूछा था कि क्या आप मुझसे जानना चाहते हैं मेरे बारे में, तो एक इंटरेस्टिंग सवाल आप कमेंट्स में बताइए। और यकीन नहीं मानिएगा, इतने सारे लोगों ने मुझसे सवाल किया है, बहुत ही प्यारा प्यारा, बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल, अ, किया है। कल मैंने डिसाइड किया था कि मैं उन्हीं सवालों में से पाँच क्वेश्चंस का आंसर दूँगा, बट आप लो-, आप लोगों ने इतने प्यार से मुझे पूछा है कि मैंने डिसाइड किया है कि पाँच नहीं, मैं बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर देने वाला हूं, बट कल, ओके, क्योंकि अगर मैं आज के वीडियो में वो इंक्लूड करूं तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसीलिए मैं सेपरेटली कल जो क्वेश्चंस आपने पूछा है और आज के वीडियो में भी आप क्वेश्चंस पूछ सक-, अ, पूछ सकते हैं मुझसे, तो मैं एक ही साथ, क्योंकि मैं नोट डाउन नहीं कर पाया, बहुत सारे क्वेश्चंस थे और मुझे वक्त भी नहीं मिला कि मैं नोट डाउन करूं, तो अभी सैटरडे संडे ऑफ है मेरा, तो प्रॉपरली मैं नोट डाउन कर सकता हूं और मैं आपको बोल सकता हूं कि क्या आंसर्स है। तो जो भी आप मेरे बारे में जानना चाहते हैं आप प्लीज कमेंट्स में पूछिएगा। It has to be interesting. Please, आप सिंगल हो के शादी हो गया है ये वो, this type of, uh, typical questions मत कीजिए, कुछ इंटरेस्टिंग क्वेश्चंस कीजिए जो कि प्यारा भी होगा, जो कि, uh, you know interesting को और क्या बोलूं मैं, जो कि अच्छा भी होगा, तो ताकि मुझे भी इंटरेस्ट आए इसका आंसर देने में। इस तरह का, uh, क्वेश्चंस डेफिनेटली आप कर सकते हैं। ओके, आज के वीडियो में भी कीजिए, हम कल डेफिनेटली इसका आंसर, सारा आंसर्स जो भी आपने पूछा है उन सभी क्वेश्चंस का आंसर मैं कल देने वाला हूं। ओके, सो आज हम नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन रीडिंग करने वाले हैं। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन बहुत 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 ज्यादा पेनफुल सिचुएशन होता है, जहां पे आपका और आपके पार्टनर के बीच में किसी भी तरह का कम्युनिकेशंस नहीं रहता, आपको पता ही नहीं चलता कि उस साइड क्या चल रहा है। तो कार्ड रीडिंग के थ्रू हम वही चेक करके देखेंगे और देखेंगे कि आपके पार्टनर की जिंदगी में क्या नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में क्या चल रहा है, क्या वो सोच रहे हैं, क्या एक्शन होने वाला है, वो हम देखेंगे। ओके, ये एक जनरल रीडिंग होगा, हो सकता है आप सभी के साथ ये रीडिंग रेजोनेट करे, हो सकता है कुछ पोर्शन ऑफ द रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करे, अ, fifty percent, sixty percent, seventy percent जो भी है।
और ऐसा भी हो सकता है कि उतना ज्यादा ना करे, तो जो अपकमिंग वीडियो आएगा वो आप देख सकते हैं, या तो मेरे चैनल पे ऑलरेडी बहुत सारे नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन रीडिंग है, आप वो चेक करके देख सकते हो। इन सम सिचुएशंस रोल्स रिवर्स हो सकता है, आप मेल फीमेल कुछ भी हो सकते हैं, आपके पार्टनर मेल फीमेल कुछ भी हो सकते हैं। ओके, मैं स्ट्रेट अवे रीडिंग शुरू करता हूं। सबसे पहले मैं आपका एनर्जी चेक करूंगा before I check your partner's energy. हम this time थोड़ा, थोड़ा सा आ, अलग कर रहे हैं, तो let's check your energy when I am shuffling the card. जब मैं कार्ड शफल कर रहा हूं तो आप शफलिंग पे फोकस कीजिएगा और अपने ऊपर फोकस कीजिएगा, क्योंकि मैं सबसे पहले आपका एनर्जी चेक कर रहा हूं कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आप लोग कैसे हैं। ओके, क्या एनर्जी है आपका? Okay, we got the card. Okay, just I need a bottom of the deck. Oh, okay, wow. So जो कार्ड जंप करके आया है वो है nine of pentacles and bottom of the deck is ace of cups. I can see a new beginning. हो सकता है कि ये नो कॉन्टैक्ट जो सिचुएशन की हम बात कर रहे हैं, ओके, इसके नीचे थ्री ऑफ वंस। सो इस जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन की मैं बात कर रहा हूं, हो सकता है बहुत दिन से, बहुत दिन से ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चल रहा है, I think, uh, कुछ सालों से भी, और आप अभी एक इस तरह के पोजीशन में हैं कि बहुत ज्यादा आप स्टेबल बन चुके हैं। नो कॉन्टैक्ट चल रहा है, that is true. आपके दिल के अंदर, uh, अभी भी एक वेटिंग फेज है, हाँ, कि आप अभी भी वेट कर रहे हैं कि, अ, नो कॉन्टैक्ट में कॉन्टैक्ट हो, आपके पार्टनर आपसे कम्युनिकेट करे, बातचीत हो, ये सब कुछ आप चाहते हैं। बट राइट now जो मैं देख रहा हूं, there is a wish fulfilment happened already. I think आपके साथ हो गया है। आप बहुत ज्यादा स्टेबल हैं, you are single, you are in full power, आप फाइनेंशियली बहुत ज्यादा स्टेबल हो, किसी पे आप डिपेंडेंट नहीं हैं, एंड आप बहुत ज्यादा अपने ऊपर काम भी किए हैं, self love, self care and self healing. आपका हार्ट चक्रा भी मुझे यहाँ पे ओपन दिख, दिख रहा है कि you are not only dependent on this no contact, uh, with this person. You are like okay, ये प-, uh, इंसान के साथ मेरा नो कॉन्टैक्ट चल रहा है, I am waiting for this person, but ये वेटिंग मेरे ऊपर हावी नहीं हो सकता अब। I think बहुत दिन से ये नो कॉन्टैक्ट चला है, तो right now you are opening, uh, your heart chakra, you are, I think you are healed also थोड़ा बहुत, and you are open to receive new energy और पास्ट पर्सन जो भी आएगा। ओके, ऐसा नहीं है कि सिर्फ उसी इंसान को मैं चाहता हूं, वही इंसान मेरे जिंदगी में आए तो ही मेरे जिंदगी में फुलफिलमेंट, एक नया बिगिनिंग होगा, ऐसा नहीं है।
You are open, your heart chakra is open. अगर वो इंसान आता है that is also fine, अगर कोई नया इंसान आता है that is also fine. You are only focusing on yourself. आप बहुत ज्यादा स्टेबिलिटी पे, अ, यकीन कर रहे हैं और कोशिश कर रहे हैं कि जितना ज्यादा हो सके तरक्की हो आपकी जिंदगी में। ओके, इमोशनली भी, प्रोफेशनली भी। Okay, so this is your energy. I am really happy and that's a beautiful energy, beautiful energy, and मैं बहुत खुश हूं आपके लिए। Let's see आपके पार्टनर, आपके पार्टनर का करंट जनरल एनर्जी क्या है इस NO CONTACT situation में। Let's see. जब मैं कार्ड शफल करूंगा, शफलिंग के साथ खुद को कनेक्ट कीजिएगा और अपने पार्टनर को इमेजिन कीजिएगा, क्योंकि हम अब उनका एनर्जी चेक करने वाले हैं। Let's see what is their energy. Okay, we got the card. Okay, hmm, all right. So जो कार्ड जंप करके आया है उनका general energy, that is the emperor card in reverse. Okay, and bottom of the deck is two of pentacles. अभी ये इंसान शायद पास्ट में, मैंने क्या बोला आपको कि बहुत दिन से शायद ये NO CONTACT situation चल रहा है, कुछ in some situations 2 years, in some situations 1 year. Okay, 2 साल या 1 साल ऑलरेडी हो चुका है आप दोनों के बीच में NO CONTACT का, ये उन्हीं लोगों के लिए है। तो आपके जो पार्टनर है ये I think past में बहुत ज्यादा, अ, एक, अ, रूडिश किस्म के इंसान थे, बहुत ज्यादा इमोशनली अनअवेलेबल इंसान थे, बहुत ईगोइस्टिक इंसान थे, बट वही ईगो, वही रूडनेस, वो सब जो एक उनका जो एक्सटीरियर था, एक, अ, एक रूड सा, एक कठोर जो, अ, स्ट्रक्चर था, वो धीरे-धीरे अभी मेल्ट हो रहा है। ओके, अभी करंटली उनके अंदर इतना ज्यादा रूडनेस नहीं है या लेवल कम हुआ है, इतना ईगो नहीं है, लेवल कम हुआ है। जो गुस्सा वो आप पे दिखाते थे उस गुस्से में भी I think वो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। दो this, this, uh, controlling, दो ये जो लेवल कम हो रहा है ये उनके लिए अभी भी बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है। आपके साथ सिचुएशन बहुत ज्यादा कंफ्यूजिंग है एक तरह से। ओ ओके, इसके नीचे the star card, so they are healing also and that is the reason I think इतना कंफ्यूजन, uh, कंफ्यूजन है उनके दिमाग में कि because जब इंसान हील होता है तो वो चीजों को समझता है। जब उसका दिमाग गर्म रहता है या गुस्से में रहता है या ईगो में रहता है तब वो कुछ और चीजों के अंदर, अ, जो प्रैक्टिकलिटी है वो समझ नहीं पाता, रिश्तों का वैल्यू नहीं दे पाता। तो क्या होता है, रिश्ता टूट जाता है, हम लोग NO CONTACT situation में आ जाते हैं। बट जब बहुत दिन ये NO CONTACT situation चलता है, जब आप उनको स्पेस दे देते हैं, आप अपने ऊपर काम करते हैं, अपना ग्रोथ करते हैं, डिटैचमेंट प्रॉपरली मेंटेन होता है, तब आपका जो पॉजिटिव एनर्जी है वो उनको हिट करता है। जब उनको हिट करता है उनको आपकी याद आती है। जब उनको आपकी याद आती है तो ये याद, अ, इरिटेशन वाला याद नहीं, क्योंकि आप हाई एनर्जी में हैं, आप लो एनर्जी में नहीं हैं। You are not begging, you are not chasing, you are not crying. Irritation वाला एनर्जी उनको नहीं मिल रहा है। You are, अ, आप लेवल अप हो रहे हो तो आपका एनर्जी अच्छा है, तो पॉजिटिव एनर्जी उनके साथ कनेक्ट होता है, उनको हिट करता है, भले ही नो कॉन्टैक्ट चले, क्योंकि प्यार एक बहुत ही पावरफुल एनर्जी है, उसको आप, अ, इजीली कभी नहीं ले सकते, उसको हल्के में मत लीजिएगा। ओके, किसी इंसान के साथ हम लोगों का जब रिश्ता बनता है, जब हम सच्चा प्यार, बकवास वाला प्यार नहीं, सच्चा अगर किसी का प्यार होता है तो it's not easy, it's not easy के जो एनर्जी, अ, लाइंस है वो या कॉर्ड्स है वो इस तरह से इजीली खत्म हो जाए। ओके, तो आप जब अच्छे पावर में आते हैं तो इस इंसान को वो पावर हिट करता है, उसका सोचने समझने का ताकत उस इंसान के अंदर बढ़ता है, और तब वो क्या करता है, धीरे-धीरे इतने दिन से वो हील करता है, और हीलिंग फेज में वो सोचता रहता है कि क्या मैंने गलत किया या नहीं, मैंने सही किया, क्या मेरा ईगो गलत है या फिर सही है। तो कंफ्यूजन के अंदर ही एनालाइज करना शुरू करता है सिचुएशन को, अपने बिहेवियर को, आपके साथ बर्ताव जो उन्होंने किया है उस चीज को, अपने रूड, अ, नेचर को। तो इस तरह का मुझे यहाँ पे एनर्जी दिख रहा है जो कि एक सुधार है आपके पार्टनर के नेचर के अंदर, उनके बिहेवियर के अंदर एक तरह से सुधार होने के चांसेस है। या ओके, और थोड़ा वक्त लगेगा। And secretly also they are manifesting, they are manifesting I think आपको, और in some situations they, uh, there is other equations also, आपको छोड़ के भी, तो between two situations they are juggling, ऐसा भी हो सकता है। आप अपने हिसाब से, अपने सिचुएशन के हिसाब से लीजिएगा। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो कि किसी मैरिड इंसान के साथ कनेक्टेड है, तो वहाँ पे इक्वेशन अलग हो जाता है, तो आपके और उस उनके जो स्पाउस है उनके बीच में they are very confused, ऐसा होता है। कभी-कभी फैमिली आ जाता है, तो आपको और दूसरे किसी इंसान को लेके भी, अ, हो सकता है वो थोड़ा सा कंफ्यूज्ड है, but right now they are healing, और जो भी उनका, अ, नेगेटिव ट्रेट्स था वो धीरे-धीरे कम हो रहा है। Okay, so this is the energy. Let's see what is their current feelings right now. आपके पार्टनर का करंट फीलिंग्स क्या है अभी ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में, currently what they are feeling. Okay, we are connected. Wait a minute.
Hmm. We got the card. या मेरा रीडिंग यूजुअली, uh, उतना गलत जाता नहीं है, ओके? जब डबल कंफर्मेशंस आता है या universe की तरफ से जब, uh, कोई मैसेज आता है कंफर्मेशन, तो मैं समझ जाता हूं कि जो मैं बोल रहा हूं वो सही है। जो मेरा इंट्यूशन पावर है या स्पिरिचुअल पावर है जिससे कि मैं रीडिंग कर रहा हूं, that is true. Four of swords and ace of swords, they are healing. मैंने क्या बोला थोड़ी देर पहले, the star card, they are healing. Again I am telling you they are healing. It's a double confirmation. They are on a healing phase but they are getting nostalgic. यानी कि पुराना ख्याल, आपके साथ बिताए हुए खूबसूरत पल उनको याद आता है। जब वो रात को अकेले रहते हैं या अकेले सोते हैं, खास करके रात के टाइम पे, या जब भी वो अकेले रेस्टिंग जो फेज होता है उनका, हो सकता है वो रेस्ट ले भी रहे हैं अभी, तो तब उनको आपकी याद आती है, ओके? और वो ट्राई करते हैं कि किस तरह से जो शार्प, अ, अ, क्या बोलूं मैं उसको, शार्प पॉइंट्स है आपके रिलेशनशिप के अंदर, नोकीला जो भी सिचुएशंस था, जो कि खराब सिचुएशंस था, उन सब चीजों में एक स्मूथनेस आ जाए, इस तरह का एक एनर्जी दिख रहा है। और साथ ही साथ में उनका क्राउन चक्र, I think ये भगवान का दिया हुआ, अ, एक तरह का पोक है। अ, आर्केंजल, मैं बार-बार ये बोलता हूं, आर्केंजल माइकल का ये स्वॉर्ड्स होता है, ये तलवार होता है। जब ये तलवार आता है तो अच्छे अच्छों को अपनी नानी याद आ जाती है। ये लाइंस प्लीज दूसरे कोई, दूसरा कोई प्लीज कॉपी मत कीजिएगा, ये मेरा लाइन है। अ, मेरा बहुत सारा च-, अच्छा, मैं पर्सनल रीडिंग बिल्कुल नहीं करता, तो कोई अगर मेरे नाम से आप लोगों को इस तरह से कुछ बोलेगा तो प्लीज यकीन मत कीजिएगा। ये मैं बोलना बहुत दिन से बोलना चाहता था, मैं भूल गया था। ओके, सो बेसिकली, uh, मैं रीडिंग पे आता हूँ। Basically they are getting, they are trying to get the clarity in the situation, in their behaviour, in their egoistic nature, और धीरे-धीरे करके अपना जो गुस्सा है, अपना नेचर है, अपना जो भी नेगेटिव चीज था उसको हील करने की कोशिश कर रहे हैं, अपने आप को हील करने की कोशिश कर रहे हैं, सिचुएशन के बारे में क्लियरली सोचने की कोशिश कर रहे हैं, और अपना दिमाग, अपना दिमाग भी, आ, उनका बहुत क्लियर माइंड से चीजों को सोचने की कोशिश कर रहे हैं। ओके, ओके, या तीनों ही swords energy, page of swords, I think, uh, एक तरह से वो आपको स्टॉक भी करते हैं दूर से, या आपकी खबर भी रखते हैं। उनको ऐसा नहीं कि आपका खबर नहीं है, उनको शायद आपके बारे में हर चीज पता है, भले ही नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन चले। I think somehow they are getting some news from, uh, हो सकता है आपके सोशल नेटवर्क से, या फिर आपके किसी दोस्त से, या कहीं ना कहीं किसी ना किसी सोर्स से उनको कुछ ना कुछ खबर आपसे मिलता है, आपका मिलता है। और ऐसा भी हो सकता है कि आप दोनों के बीच में लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है अभी।
Not relationship, I think long distance no contact चल रहा है। आप किसी दूसरे स्टेट में, ये किसी दूसरे स्टेट में। हम्म, okay, this energy I can understand because मेरे एक बहुत ही कॉमन फ्रेंड का इस तरह का एक चीज हो रहा है अभी, तो I can understand this energy. Let's see what is their intention. What is their intention in the no contact situation? Let's see what intention they have. Intention यानी इरादा, सभी ने मुझे सिखाया है। ओके, क्योंकि हम लोग तो, uh, you know foreign, uh, experts हैं, हम तो विदेश, uh, से, बाहर से, अब्रॉड से पढ़ के आए हैं। सो अशेम्ड, अशेम्ड। ओके, ये सब जोक्स हैं, प्लीज इसको सीरियस मत लीजिएगा। हाय अल्लाह। हम्म, okay, so their intention is Seven of Wands, bottom of the deck is the Magician, उसके नीचे the Lovers. They are they are going to take a very solid decision. ये डिसीजन हो सकता है कि आपको अनब्लॉक करने वाला कोई डिसीजन है। ओके, हो सकता है आपको बहुत जल्द ये इंसान अनब्लॉक कर दे, या फिर जो भी आपके और इस इंसान के बीच में जो डिस्टेंस है, हो सकता है ये इंसान अपने प्यार के लिए एक स्टैंड ले। हो सकता है ये इंसान आपको secretly manifest, I think same चीज मैंने थोड़ी देर पहले भी बोला, यहां पे भी वही दिख रहा है। They are manifesting you back in their life and they are going to take a very strong decision about you and their relationship. In some situations they are now they are feeling a bit tempted, क्योंकि आपका खूबसूरत एनर्जी they are missing. आपसे शायद, आपसे वो कितना प्यार करते हैं, right now they are feeling that. Okay, so they might take stand for you and, uh, this relationship, उनके खुद के लिए भी। ओके, और there is a chance of आपको शायद, uh, अनब्लॉक भी करे। ओके, अनब्लॉक करने की सोच, these are intention, it's not action. Intention यानी कि इंसान का, अ, इरादा या एक तरह का सोच। ओके, इंसान सोचता बहुत कुछ है, उनका इरादा भी बहुत कुछ होता है, बट अल्टीमेटली एक्शन में क्या होता है that matters. Okay, ये हमेशा याद रखिएगा। बट हाँ, अ-, अगर उनके दिमाग में कम से कम अनब्लॉकिंग का ख्याल भी अगर आ रहा है या आपसे पैचअप करने का ख्याल भी अगर आ रहा है, तो ये बहुत बड़ी बात है। ठीक है, एक साल या दो साल के बाद अगर इतना हो रहा है, that's a very big thing. Let's see what action this person is going to take towards you और what will be the outcome of this no contact situation. No contact, no contact ही रहेगा या फिर, uh, contact होने के चांसेस है, रिकॉन्सिलिएशन या अनब्लॉकिंग या what is going to happen. Let's see ये इंसान क्या एक्शन लेने वाले हैं।
Let's see. Oh my God, too much energy. बहुत सारा कार्ड आया है, मैं दिखा देता हूँ। हम्म, okay, this is the bottom of the deck. Okay, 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 okay. Hmm, hmm. So क्या जो जो कार्ड्स, बहुत सारे I think four cards jump करके आया है और एक बॉटम ऑफ the deck है, तो मैं बोल देता हूं। Ten of cups, the magician in reverse, queen of swords, the temperance, sorry the temperance card, and bottom of the deck is eight of pentacles. Definitely, definitely this person is thinking about a reconciliation, but सब कुछ ख्याल में है, ओके, इंटेंशन में ही है, यहाँ पे एक्शन वाइज भी वही दिख रहा है। They are right now, they are manifesting things, still they are trying to get some clarity. उनको शायद अपने ऊपर भी थोड़ा सा काम करना है, ओके, अपने ऊपर भी थोड़ा सा काम करना है, but they are understanding the situation कि, अ, इंसान के लिए फैमिली कितना इंपॉर्टेंट होता है, इंसान के लिए, अ, प्यार कितना इंपॉर्टेंट होता है। I think they are getting this clarity कि हमेशा, अ, एक तरह से, अ, क्या बोलूं मैं, एक इरिटेटिंग इंसान बन के रहना या एक खुदगर्ज इंसान बन के रहना हमेशा is not the right thing. Okay, so they will try to balance between you and their, uh, relationship. Okay, and they are, I think, slowly but surely they are ready to work hard, they are ready to put some inputs in the situation ताकि चीजों में बैलेंस आए। बट जो रिकॉन्सिलिएशन की मैं बात कर रहा हूं या जो बैलेंस की मैं बात कर रहा हूं, ये होने में वक्त लगेगा, ये होने में वक्त लगेगा। ओके, मैं ये बहुत क्लियरली बोल देता हूं। दो they are thinking, ख्याल में है, इंटेंशन वाइज भी है और एक्शन में भी मुझे दिख रहा है कि ये डबल कंफर्मेशन ही है कि उनके दिमाग में ये चीज है कि, अ, आपके साथ रहना या फैमिली में रहना कितना वैल्यूएबल है, कितना खास है, प्यार कितना जरूरी है। But this is more like a day dreaming that they are doing right now. Action लेते लेते थोड़ा वक्त लगेगा और एक टाइम पे I think universe का भी पुश होगा। Already universe is pushing them, और ज्यादा universe पुश करेंगे और आप दोनों की सिचुएशन के अंदर बैलेंस लाने की कोशिश करेंगे, इस इंसान के दिमाग के अंदर बैलेंस लाने की कोशिश करेंगे और एक तरह से इनका थर्ड आई चक्रा भी ओपन हो सकता है, इंट्यूशन पावर, ताकि वो आपका जो एनर्जी है वो समझ सके, क्या सही है वो समझ सके। सिर्फ crown chakra is not enough, sometimes intuition भी होना जरूरी है। तो ये मुझे दिख रहा है। आउटकम वाइज अगर आप मुझसे पूछे कि इमीडिएटली अगर कुछ होगा, नहीं, इमीडिएटली कुछ नहीं होगा, it will take time because they will work on themselves first. अपने ऊपर काम करेंगे, अपना ईगो, अपना नेचर, इन सब चीजों में सुधार लाएँगे, अपने हैबिट्स में सुधार लाएँगे, अपने बर्ताव में सुधार लाएँगे, और जो कि मुझे दिख रहा है कंफर्म्ड है कि लाएँगे। इसके नीचे द स्ट्रेंथ का, they will gather the strength so that ये, अ, अपने ऊपर काम कर सके, क्योंकि इस इंसान के लिए ये सब चीजें करना बहुत बड़ी बात है। बट अगर ये इंसान ये सब चीजें करता है तो वो चाहता है कि आप उनके लिए स्लो, स्लो क्लैप्स दे। <laughs> एनीवेज, बट हाँ, रिकॉन्सिलिएशन होगा, बट वक्त लगेगा। ओके, कम से कम आप दो महीना पकड़ के चलो, after two months there is a chance कि रिकॉन्सिलिएशन हो सकता है। ओके, जिन जिन लोगों के साथ ये, अ, रीडिंग रेजोनेट करेगा या एनर्जी रेजोनेट करेगा, ये उनके साथ ही हो सकता है। हो सकता है सभी के साथ ऐसा ना हो, बट कुछ लोगों के लिए definitely after two months there is a chance of reconciliation. Okay, okay, so let's see क्या साइंस हो सकता है आपका और इस इंसान का। लेट्स सी, अगर अभी तक का रीडिंग, पूरा रीडिंग अगर आपके साथ रेजोनेट किया है तो आप ही का रीडिंग है, भले ही साइंस ना आए। ओके, जो साइंस आएगा उसमें हो सकता है ये जो मैंने इतना रीडिंग किया, सिचुएशन बोला, वो थोड़ा ज्यादा रेजोनेट करेगा और बाकियों के लिए हो सकता है एक दो परसेंट कम, बट डेफिनेटली रेजोनेट करेगा। ओके, अगर भले ही साइंस ना आए। Let's see. Hmm, hmm, okay, okay, hmm, okay. So fire signs Aries, Leo, Sagittarius, water signs Cancer, Pisces, Scorpio, Gemini, uh, Gemini, Libra, Aquarius, air signs. तो air signs, fire signs and water signs, यानी कि, uh, fire signs Aries, Leo, Sagittarius, water signs Cancer, Pisces, Scorpio, air signs Gemini, Libra, Aquarius and Gemini. Okay, okay, so let's see universe की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस या क्या मैसेज है इस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में। लेट्स सी यूनिवर्स की तरफ से क्या गाइडेंस या मैसेज है इस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में।
Yeah, okay, so uh, queen of wands, ace of wands, three of uh, wands, and bottom of the deck is seven of swords. Okay, सबसे पहली बात, अपने गुस्से पे काबू कीजिए। सबसे पहली बात, अपना गुस्सा और अपना ईगो। हो सकता है कि मैंने जो आपका एनर्जी सबसे पहले रीडिंग के पहले आपका एनर्जी मैंने बोला था कि आप बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा आपके अंदर अभी कोई को डिपेंडेंसी नहीं है, बहुत इंडिपेंडेंट हो आप, फाइनेंशियली स्टेबल हो। ये सब जो लेवल अप होता है ना इंसान का, ये इंसान को एक तरह से ईगोइस्टिक बना देता है। इंसान के अंदर ईगो आता है, एटीट्यूड आने लगता है, क्योंकि वो तरक्की करने लगता है। तो universe आपको यही गाइडेंस देना चाहता है कि सबसे पहले अपना गुस्सा, अपना ईगो, इन सब चीजों पे आप कंट्रोल रखिए। ओके, अपना लेवल अप जो हो रहा है that is okay, but अपने ईगो में, अपने एरोगेंस में, अपने एटीट्यूड में आपको कंट्रोल रखना होगा। दूसरी बात, if you are waiting for a new, you know, एक नए तरीके का बिगिनिंग का, अगर if you are waiting even after some sort of lie, कुछ धोखा या कुछ चीटिंग या uh, कुछ डिसेप्टिव एनर्जीज के बावजूद भी if you are waiting, I think universe ये बोलना चाहते हैं there is a chance out of nowhere एक फ्रेंडशिप लेवल का कुछ डेवलपमेंट हो सकता है सिचुएशन के अंदर। अब ये फ्रेंडशिप लेवल धीरे धीरे करके आगे जाके आ, मुझे आगे जाके इसका ग्रोथ एंड एक्सपेंशन दिख रहा है। Right now it will be a very scratch level thing. अब ये आपके पार्टनर के साथ भी हो सकता है जिसके साथ no contact चल रहा है, या फिर कोई किसी नए एनर्जी के साथ भी हो सकता है, बट एक फ्रेंडशिप लेवल से चीज शुरू होगा जिस चीज का आप वेट कर रहे हो। I think you are waiting for some love और you are waiting for some companion जिससे एटलीस्ट आप बात कर सको, because sometimes you feel like sharing things. तो इस तरह का एक इंसान आपको मिलेगा, उसके साथ आप पैशनेट फील भी करेंगे, बट ये इंसान कौन होगा, ये पुराना पास्ट जो uh, इंसान है वो या नए इंसान होगा, वो कुछ भी हो सकता है। Okay, take it how it resonates. कौन आएगा मुझे पता नहीं, दो महीने बाद कोई आ, आ सकता है या तीन महीने बाद। ओके, दो से तीन महीने के बाद कोई आ सकता है। Okay, it's a very interesting thing. और हम इसको और ज़्यादा एक्सप्लेन, ये रीडिंग नहीं, हम अलग एक रीडिंग लेके आएंगे जो कि एक और नेक्स्ट होगा, उससे और ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो सकता है। ओके, अगर सेम एनर्जी वो पकड़ता है उस टाइम पे जब मैं रीडिंग करूंगा तो फिर आप समझ जाइएगा, अगर कोई दूसरा एनर्जी पकड़ता है तो फिर उस हिसाब से हम रीडिंग करेंगे। सो, ये था आज का नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन रीडिंग। कैसा लगा रीडिंग प्लीज कमेंट्स में मुझे बताइएगा, और जल्दी जल्दी से जो भी क्वेश्चंस आपको पूछना है आप लोग पूछ लो, क्योंकि कल मैं क्वेश्चन एंड आंसर एक, अ, वीडियो लेके आऊंगा रात को, और उसमें सारे क्वेश्चंस जो भी आपने मेरे से पूछा है मेरे बारे में, उन सभी क्वेश्चंस का मैं आंसर दूंगा। तो आप पूछिए, it has to be interesting, typical tacky type का क्वेश्चंस मत कीजिएगा। और कैसा लगता है मेरा वीडियोस वो प्लीज़ कमेंट्स में बोलिए आज का वीडियो कैसा लगा। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे साथ हमेशा बने रहिएगा, मुझे इतना ही प्यार दीजिएगा। So thank you so much for watching this video. Will see you in the next video. तब तक के लिए please take care of yourself.